नमस्कार, मैं dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। हम बातचीत कर रहे हैं हिंदी गद्य का साहित्य के अंतर्गत प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासों के ऊपर। हमने इसके पहले की वीडियो लेक्चर में प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासों की पृष्ठभूमि पर बातचीत कर लिया है। उसी की अगली कड़ी में हम बातचीत करेंगे कि जो सामाजिक उपन्यासकार और उपन्यास हैं उसमें कौन-कौन शामिल हैं। हम उन उपन्यासकारों के बारे में बातचीत करेंगे, उपन्यासों के प्रकाशन पर बातचीत करेंगे, इसके साथ ही उपन्यासों के विषय वस्तु पर भी चर्चा करेंगे, क्योंकि बदलते हुए पैटर्न पे आप विषय वस्तु को आधार बनाकर भी सवाल पूछा जा रहा है। तो इसलिए आपके लिए आज का वीडियो लेक्चर काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अगर हम एग्जाम के दृष्टिकोण से बात करें, परीक्षाओं के दृष्टिकोण से बात करें तो आज के वीडियो लेक्चर में हम कुल 10 उपन्यासों को शामिल किए हैं और प्रमुख रूप से देखा जाए तो प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासों के अंतर्गत यही 10 उपन्यासकार काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं और परीक्षाओं में घूम फिर कर इन्हीं से सवाल पूछे जाते रहे। तो चलिए सीधे हम बातचीत करते हैं। प्रेमचंद पूर्व सामाजिक उपन्यासकारों में श्रद्धाराम फुलौरी, बालकृष्ण भट्ट, ठाकुर जगमोहन सिंह, लाला श्रीनिवास दास, लज्जाराम मेहता, रा, राधा कृष्ण दास, किशोरीलाल गोस्वामी, अयोध्या सिंह उपाध्याय, ब्रजनंदन सहाय और मन्नन द्विवेदी का नाम प्रमुख रूप से लिया जा सकता है। तो पहले उपन्यासकार के बारे में हम बातचीत करते हैं जिनका नाम है श्रद्धाराम फुलौरी। श्रद्धाराम फुलौरी का जिक्र हमने प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासों की पृष्ठभूमि के अंतर्गत भी किया था और कई बार तो इन्हीं से हिंदी उपन्यास की शुरुआत मानी जाती है। हालांकि इसको लेकर विद्वानों और आलोचकों में मतभेद रहा है, विवाद रहा है, फिर भी परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी ये इम्पोर्टेंट है, कई बार पूछ लिया जाता है। तो देखते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट्स आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं। श्रद्धाराम फुलौरी ने एक ही उपन्यास लिखा है जिसका नाम है भाग्यवती। प्रकाशन इसका हुआ था 1877 ईस्वी में। श्रद्धाराम फुलौरी मुख्य रूप से धर्मोपदेशक के रूप में जाने जाते थे। उन्होंने भाग्यवती के रूप में ऐसी पोथी हिंदी भाषा में लिखी है जिसके पढ़ने से भारत खंड की स्त्रियों को गृहस्थ धर्म की शिक्षा प्राप्त हो। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि शुरू में ही हमने बताया था कि सुधारवादी और उपदेशजनक उपन्यास लिखे जा रहे थे और जो लोग लगातार इस लेक्चर से जुड़े हुए हैं वो मेरी बात को अच्छे से समझ रहे होंगे और जो लेट से जुड़े हुए हैं, नए जुड़े हुए हैं, तो एक बार पुराने वीडियो लेक्चर को जरूर देखें ताकि एक लिंक हो सके, आपका जुड़ाव हो सके और लेक्चर भी समझ में आए। तो श्रद्धाराम फुलौरी ने जो भाग्यवती उपन्यास लिखा वो अपने स्वभाव के अनुसार ही उन्होंने लिखा और लिखने का पूरा उनका जो उद्देश्य था कि भारत खंड की जो स्त्रियां हैं वो गृहस्थ धर्म की शिक्षा कैसे प्राप्त करें। तो और ये जो उपन्यास लिखा ये एकदम सुगम हिंदी भाषा में लिखा है, सरल भाषा में लिखा है, ताकि थोड़ी कम पढ़ी लिखी जो स्त्री हो वो भी इसको अच्छे से पढ़ लें। तो जब भी आपको मौका मिले तो इस उपन्यास को जरूर पढ़िए। बाकी सामान्य जानकारी के लिए अपने दिमाग में रखिए कि भाग्यवती उपन्यास श्रद्धाराम फुलौरी का है, अठारह सौ सतहत्तर में प्रकाशित हुआ। श्रद्धाराम फुलौरी मुख्य रूप से धर्म उपदेशक थे, ठीक है। और भाग्यवती की जो विषय वस्तु है वो भारत खंड की जो स्त्रियां हैं उनको गृहस्थ धर्म की शिक्षा देने के लिए है और इसकी भाषा सुगम हिंदी में है, सरल हिंदी है। दूसरे उपन्यासकार के बारे में बातचीत करें तो उनका नाम है बालकृष्ण भट्ट। आमतौर पर बालकृष्ण भट्ट को आप हिंदी निबंधकारों के रूप में भी देखते हैं। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है, ये इनका मुख्य कोटेशन था। इसके अलावा इन्होंने हिंदी प्रदीप नाम की पत्रिका का भी संपादन किया है। तो ये दोनों काफी इंपॉर्टेंट इनके पॉइंट्स रहे। लेकिन बालकृष्ण भट्ट उपन्यासकार के रूप में भी काफी काम किया है, जिसमें इनके दो उपन्यास, नूतन ब्रह्मचारी जिसका प्रकाशन सन अठारह सौ छियासी ईस्वी में हुआ था, और सौ अजान एक सुजान जिसका प्रकाशन सन अठारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ, प्रसिद्ध है, ठीक है। लेकिन आगे चलकर मधुकर भट्ट ने अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में नवंबर महीने के हिंदी प्रदीप की फाइलों को उन्होंने खंगाला और देखा कि बालकृष्ण भट्ट ने एक तीसरा उपन्यास भी लिखने का प्रयास किया था, लेकिन ये उपन्यास क्या रहा, अपूर्ण रहा। तो अब आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से ध्यान में रखना है कि नूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सुजान और रहस्य कथा, ये तीनों जो उपन्यास हैं बालकृष्ण भट्ट के हैं। और रहस्य कथा क्या है, अपूर्ण उपन्यास है। हो सकता है कि परीक्षा में आपसे पूछ लिया जाए कि बालकृष्ण भट्ट का कौन सा उपन्यास है जो कि अपूर्ण है, तो उसका नाम है रहस्य कथा। आमतौर पर इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षाओं में, तो संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। अब हम बातचीत करते हैं कि जो नूतन ब्रह्मचारी उपन्यास है इसकी विषय वस्तु क्या है। नूतन ब्रह्मचारी में महाराष्ट्रीय ब्राह्मण विट्ठल राव के पुत्र ब्रह्मचारी विनायक के सरल व्यवहार के प्रभाव से डाकुओं के सरदार का हृदय परिवर्तन दिखाया गया है और यह उपन्यास विद्यार्थियों को चारित्रिक शिक्षा देने के लिए लिखा गया है। तो आपने देखा कि भाग्यवती उपन्यास जो था वो स्त्रियों को गृहस्थ धर्म की शिक्षा देने के लिए लिखा गया था और बालकृष्ण भट्ट ने नूतन ब्रह्मचारी नाम से जो उपन्यास लिखा वो विद्यार्थियों के चारित्रिक विकास को ध्यान में रखकर लिखा है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हृदय परिवर्तन को भी ध्यान में रखा गया है। तो प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासों की जो खास प्रवृत्ति थी कि उपदेश परक और सुधारवादी प्रवृत्ति को उन्होंने अपनाया था। सीधे सीधे उसके लक्षण, उसके रुझान आपको दिख रहे होंगे। रुझान केवल चुनावों में ही नहीं दिखते हैं, बल्कि आप जब साहित्य पढ़ेंगे तो उसमें भी रुझानों के आधार पर ही आप सही जवाब दे सकते हैं।
दूसरा, इनका दूसरा जो उपन्यास है वो सौ अजान एक सुजान है, जो कि युवकों के लिए लिखा गया है। इसमें अवध प्रांत के अनंतपुर निवासी परम धार्मिक सेठ हीराचंद के दो पौत्र रिद्धिनाथ और निधिनाथ अजानों के फेर में पड़कर विलासी जीवन व्यतीत करते हैं। उनका शिक्षक सुजान कुछ दिनों के लिए उनका साथ छोड़ देता है। अंततः रिद्धिनाथ और निधिनाथ जाल जालसाबाजी में आ, के अपराध में पकड़े जाते हैं और चंद्रशेखर सुजान आकर उन्हें बचाता है। ये काफी इंपॉर्टेंट विषय वस्तु है, सौ अजान एक सुजान। पहले तो आपको ध्यान में रखना है कि जो इसके दो प्रमुख पात्र हैं, रिद्धिनाथ और निधिनाथ, और इनके जो शिक्षक हैं उनका नाम है चंद्रशेखर। रिद्धिनाथ और निधिनाथ के जो शिक्षक हैं सुजान, वो कुछ दिनों के लिए इनको छोड़कर चले जाते हैं। इसके बाद रिद्धिनाथ निधिनाथ किसी जालसाजी के अपराध में पकड़े जाते हैं और आखिर में चंद्रशेखर यानी कि जो उनके शिक्षक हैं और उनका दूसरा नाम है सुजान, वो आकर बचाते हैं। तो एक तरीके से यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि सुधारवादी और उपदेश परक जो प्रवृत्ति है वो दिखाई पड़ रही है। लेकिन आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से इन पात्रों का नाम भी ध्यान में रखना है और जो विषय वस्तु है इसको भी ध्यान में रखना है। आलोचकों का मानना है कि यह उपन्यास परीक्षा गुरु गुरु के परंपरा में रखा जा सकता है। आज आपको इस लेक्चर के माध्यम से पता चलेगा कि परीक्षा गुरु आखिरकार क्या है। ठीक है, हम आमतौर पर याद कर लेते हैं कि सन अठारह सौ बयासी में इसका प्रकाशन हुआ था, लाला श्रीनिवास दास इसके उपन्यासकार थे। ये सब याद करके आराम से बैठे रहते हैं, लेकिन आज के वीडियो लेक्चर में पूरी क्लियरिटी होगी कि इनका नाम क्यों रखा गया है। उम्मीद है कि भाग्यवती उपन्यास के बारे में आपको पता चल गया होगा, नूतन ब्रह्मचारी, सौ अजान एक सुजान के बारे में भी पता चल गया होगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं तीसरे उपन्यासकार के बारे में, जिनका नाम है ठाकुर जगमोहन सिंह। ठाकुर जगमोहन सिंह ने उपन्यास लिखा जिसका नाम है श्यामा स्वप्न, जिसका प्रकाशन हुआ सन अठारह सौ ईस्वी सन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। श्यामा, जिसका के नाम ब्राह्मण कुमारी भी है, और श्याम सुंदर क्षत्रिय कुमार की प्रणय कथा का एक काल्पनिक चित्र है। तो श्यामा स्वप्न, आप देख रहे हैं कि इसमें स्वप्न शब्द लगा हुआ है। श्यामा इसकी नायिका है, स्वप्न क्या है, कल्पना की तरफ संकेत कर रहा है। तो श्यामा स्वप्न ठाकुर जगमोहन सिंह का उपन्यास है, सन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो विजातीय लोगों में प्रेम हो रहा है। जो नायिका है वो ब्राह्मण है और जो क्षत्रिय, जो नायक है वो क्या है, क्षत्रिय। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सन अठारह सौ अट्ठासी की आसपास में इस तरीके की दो विजातीय नायक नायिकाओं के बीच में प्रेम को दिखाने की कोशिश की गई है और ये पूरा एकदम क्या है, काल्पनिक है। तो आप देखेंगे कि प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासों में कल्पना भी एक महत्वपूर्ण फैक्टर रहा है। आगे बातचीत करते हैं कि जो श्यामा स्वप्न है, इसमें मध्यकालीन प्रेम कहानियों के सभी उपकरण सखी, दूती, प्रेम पत्र, मिलन, विरह आदि विद्यमान है। यानी कि जो मध्यकालीन प्रेम कहानियां लिखी जाती थी, खासतौर से सूफी कहानियां लिखी जाती थी, उसका प्रभाव श्यामा स्वप्न में दिखाई पड़ रहा है। हो सकता है कि प्रवृत्ति परक विकल्पों में इस तरीके के ऑप्शन रखे जा सकते हैं कि ठाकुर जगमोहन सिंह का उपन्यास श्यामा स्वप्न है, सही है, इसके जो नायक नायिका हैं श्यामा और श्याम सुंदर हैं, यह मध्यकालीन प्रेम कहानियों पर है और ये ऐतिहासिक है। तो क्या होगा इसमें ऑप्शन जो होगा ऐतिहासिक वाला वो गलत हो जाएगा, ये क्या है, काल्पनिक है। बाकी ये मध्यकालीन प्रेम कहानियों के आधार पर रखा गया है, क्योंकि इसी तरीके के सवाल अब धीरे-धीरे नए पैटर्नों पर पूछे जा रहे हैं और बच्चे कमेंट्स कर कर पूछते भी हैं कि किस तरीके से हम तैयारी करें, तो ऐसे ही आपको तैयारी करना है। लगातार इस चैनल से आप जुड़े रहिए और आखिर तक जुड़े रहिए जब तक आपको सफलता नहीं मिल पाती है। तो हमने बताया कि श्यामा स्वप्न में मध्यकालीन प्रेम कहानियों के सभी तत्व इसमें दिखाई पड़ते हैं, चाहे वो सुखी, सखी हो, दूती, प्रेम पत्र, मिलन, विरह, जो भी यहाँ पर भाव हैं और उसके उपकरण है, वो सारे इस उपन्यास में दिखाई पड़ते हैं। आगे बात करते हैं कि इसमें दृश्य वर्णन संस्कृत कवियों की स्मृति सजीव कर देते हैं, यानी कि संस्कृत कवियों का भी प्रभाव इसमें दिखाई पड़ता है। काल्पनिक होते हुए भी श्यामा स्वप्न की कहानी ब्राह्मण कुमारी और क्षत्रिय कुमार के प्रणय संबंध की संभावना की ओर संकेत करके नव्य समाज की नवीन मान्यताओं का प्रतिनिधित्व करती है। यह कहानी या उपन्यास की जो कहानी है वो भले ही काल्पनिक हो, लेकिन यह नए समाज की नवीन मान्यताओं का भी प्रतिनिधित्व करती है, क्योंकि धीरे-धीरे आप देखेंगे कि उपन्यासों की जो विषय वस्तु है वो चेंज भी होती है, तो इसकी शुरुआत यहाँ पर आपको दिख रही है। तो मुख्य रूप से आपको श्यामा स्वप्न के प्रकाशन वर्ष को, उसके नायक नायिकाओं के, उसके काल्पनिकता को, उसके मध्यकालीन प्रेम कहानियों के प्रभाव को, दृश्य वर्णनों को ध्यान में रखना है और ये सुधारवादी टाइप का उपन्यास है। अगले उपन्यासकार के बात, बारे में बातचीत करते हैं जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, यह नेट के परीक्षा पाठ्यक्रम में भी शामिल है। तो देखते हैं कि लाला श्रीनिवास दास जो कि बहुपठित व्यक्ति थे, उनका प्रसिद्ध उपन्यास परीक्षा गुरु सन अठारह सौ बयासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ और परीक्षा गुरु की भूमिका में ही लिखा गया है कि यह अपनी भाषा में नई चाल की पुस्तक है। तो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से यह काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए कि कौन सा उपन्यास अपनी भाषा में नई चाल की पुस्तक है। वैसे भी अब जब आप पढ़ते हैं कि सन अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में हिंदी नए चाल में ढली की एक कोटेशन चलता है, उसका नारा चलता है। और कुछ उसी के दस साल बाद आप देख रहे हैं कि परीक्षा गुरु उपन्यास में लिखा गया है कि अपनी भाषा में नई चाल की पुस्तक है। तो जब भी इस तरीके का कोटेशन आएगा कि किस उपन्यास के संदर्भ में कहा जा रहा है, तो तुरंत मेरी आवाज आपके कानों में घुस जाएगी और आप तुरंत उसका उत्तर बताएंगे कि परीक्षा गुरु के विषय में ये बात कही गई है कि अपनी भाषा में नई चाल की पुस्तक है परीक्षा गुरु। लेखक ने नई चाल को समझाते हुए लिखा है, अपनी भाषा में अब तक वार्ता रूपी जो पुस्तकें लिखी गई हैं उनमें अक्सर नायक नायिका वगैरह का हाल ठेठ से सिलसिलेवार लिखा गया है। जैसे कोई राजा, बादशाह, सेठ, साहूकार का लड़का था, उसके मन में इस बात से यह रुचि हुई और उसका यह परिणाम निकला। ऐसे सिलसिला कुछ भी नहीं मालूम होता है। ठीक है, मतलब अपने जो पूर्ववर्ती उपन्यासकार उपन्यास लिखे गए हैं जिनका केवल मुख्य उद्देश्य था वार्ता, कि कोई राजा था बहुत चिंतित रहता था, या फिर कोई बादशाह था, या कोई साहूकार था। आप जब अपने दादी दादा इत्यादि से कहानियां सुने होंगे तो ऐसे ही बताते थे कि किसी गांव में एक किसान रहता था, इस टाइप से कहानियां सुनाते थे। लेकिन वहां से आप देखेंगे कि ये थोड़ी सी परीक्षा गुरु जो है वो चेंज किया हुआ है। क्यों चेंज किया है? क्योंकि इसने नई चाल को ग्रहण किया है। ये चीज आपको देखना है। आगे बातचीत करें तो लाला मदन मोहन ने मोहन एक अंग्रेजी सौदागर की दुकान में आसाब देख रहे हैं। लाला ब्रजकिशोर, मुंशी चुन्नीलाल और मास्टर शिव सिंभू दयाल उनके साथ हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पात्रों का नाम आ रहा है, लाला मदन मोहन, ब्रजकिशोर, चुन्नीलाल और सिंभू दयाल। तो इनको ध्यान में रखिए, हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए। अब देखते हैं कि इनमें मदन मोहन कौन है, ब्रज किशोर कौन है, चुन्नीलाल कौन है और शंभू दयाल कौन है। इनका स्वभाव कैसा है, परस्पर संबंध कैसा है, हर एक की हालत क्या है, यहाँ इस समय किस लिए इकट्ठे हुए हैं, ये बातें पहले कुछ भी नहीं बताई गई। हाँ, पहले पढ़ने वाले धैर्य से सब पुस्तक पढ़ लेंगे तो अपने अपने मौके पर सब भेद खुलता चला जाएगा और आदि से अंत तक सब मेल मिला मिल जाएगा। ठीक है, तो ये उपन्यास नई चाल में तो लिखा ही गया है, नई भाषा में लिखने की कोशिश की गई है, नए विषय वस्तु को भी उठाया गया है, लेकिन इसमें वो रहस्यात्मकता बनी हुई है। तुरंत आप नहीं जान पाएंगे कि जो भी पात्र हैं वो कैसे हैं, उनका स्वभाव कैसा है, परस्पर संबंध कैसा रहा है। पूरा उपन्यास आपको धैर्य रखकर, ये काफी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से भी, कि धैर्य रखकर आपको अध्ययन करना है। आपको हड़बड़ाना नहीं है कि कोई ऐसी बुक आपको मिल जाए जिससे कि आप सब कुछ पढ़ लेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी बताया गया कि इस उपन्यास परीक्षा गुरु को पढ़ने के लिए आपके अंदर धैर्य भी जरूरी है। और जब पुस्तक आप पढ़ लेंगे पूरा तो शुरू से लेके आखिर तक पूरा आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या इसकी विषय वस्तु है। फिर भी हम इसमें देखते हैं, लेखक ने इस नाटकीय आरंभ को ही नई चाल कहा। ठीक है, ये जो इसका आरंभ नाटकीय नाटकीयता से शुरू हुआ है वही क्या है, नई चाल है। रचना की यह नई चाल उसने अंग्रेजी उपन्यासों से प्रेरित होकर अपनाई होगी। उसने स्वयं भी महाभारत आदि संस्कृत, गुलिस्तां वगैरह फारसी के साथ ही Spectator, Lord Bacon, Goldsmith, William Cowper आदि के पुराने लेखों से सहायता लेने की बात कही है। यहाँ पर अब बात खुलकर आपके सामने आ रही होगी कि परीक्षा गुरु उपन्यास की नई चाल क्या है, उसकी नाटकीयता है और अंग्रेजी उपन्यासों उपन्यासों से प्रेरणा पाना भी दूसरा इसका लक्षण है। इस प्रकार तकनीकी नवीनता की दृष्टि से निश्चय ही परीक्षा गुरु हिंदी का प्रथम अंग्रेजी ढंग का मौलिक उपन्यास है। ये आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और कई बार ये परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में इसका जिक्र भी किया है कि अगर हिंदी का प्रथम अंग्रेजी ढंग का मौलिक उपन्यास खोजा जाए तो परीक्षा गुरु का नाम उसमें लिया जा सकता है। इस उपन्यास में दिल्ली के एक कल्पित रईस लाला मदन मोहन का स्वाभाविक चित्र उतारा गया है। लाला मदन मोहन रईस आदमी है, उनका जीवन झूठे खुशामदियों के बीच भोग विलास में व्यतीत होता है। अब ये कहानी आपको स्टार्ट दिख रही है। उनके मित्र लाला ब्रज किशोर वकील है। तो आपको क्या ध्यान में रखना है, लाला मदन मोहन एक रईस आदमी है, पहला पॉइंट। ब्रज किशोर जो कोई इनके मित्र हैं वो वकील हैं। हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए कि परीक्षा गुरु में वकील नाम का जो पात्र है उसका क्या पूरा नाम है या फिर वकालत कौन करता है, ठीक है, तो ब्रज किशोर है। ये विवेकशील और चरित्रवान व्यक्ति हैं। जीवन में अनेक कठिनाइयों को झेलने के बाद लाला ब्रज किशोर के प्रयत्न से लाला मदन मोहन सही रास्ते पर आते हैं। तो अब ये भी एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि लाला मदन मोहन जब भोग विलास में लिप्त हो गए थे तो कौन उनको बचाया? सही जवाब है इसका ब्रज किशोर। आपको परेशान होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, धैर्य रखकर इस वीडियो लेक्चर को देखिए, मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपको एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा। आगे बात करते हैं, लेखक के अनुसार जो बात सौ बार समझाने से समझ में नहीं आती है वह एक बार की परीक्षा में से मन में बैठ जाती है और इसी वास्ते लोग परीक्षा को गुरु मानते हैं। इसी आधार पर लेखक ने अपनी इस कृति का नाम परीक्षा गुरु रखा है। अब तक आप लोग ऑब्जेक्टिव्स किताबों में, वन लाइनर किताबों में लगातार पढ़ते रहे होंगे। सन अठारह सौ बयासी ईस्वी में परीक्षा गुरु का प्रकाशन हुआ। हिंदी का प्रथम उपन्यास है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे हिंदी का प्रथम उपन्यास माना है। लेकिन यहाँ पर आज पूरी बात क्लियर हो गई होगी कि लाला श्रीनिवास दास ने आखिरकार इसका नाम परीक्षा गुरु क्यों रखा है, क्योंकि उनका मानना है कि जो बात सौ बार समझाने से समझ में नहीं आती है वह एक बार की परीक्षा से मन में बैठ जाती है और इसी वास्ते लोग परीक्षा को गुरु के रूप में भी देखते हैं। इसीलिए कई बार आप अपने लोक व्यवहार में भी देखे होंगे कि ईश्वर हमारी कितनी परीक्षा ले रहा है, ठीक है, या फिर परीक्षा से ही नया रास्ता खुलता है। आपने इस चैनल पर भी देखा होगा कि एक तरफ हम, सब्जेक्टिव वीडियो लेक्चर लेकर आते हैं तो दूसरी तरफ प्रैक्टिस सेट को लेकर भी आते हैं, जिसे कि आप अपने का मूल्यांकन करके पता कर सकें कि हम कितने, अ, तैयारी किए हैं और कितनी तैयारी हमारी अधूरी रही है, कैसे उसको कंप्लीट करें। तो परीक्षा क्या है, गुरु है। और यहाँ पर क्लियर कर दिया गया कि जो बात सौ बार समझाने से समझ में नहीं आती है, एक बार परीक्षा देकर देखिए, तुरंत मन में बैठ जाएगी। इसीलिए आपने देखा होगा कि कई लोग परीक्षाओं में पहली बार में ही सफल हो जाते हैं, लेकिन कई लोग खुद उन परीक्षाओं से ही सीखते हैं कि पिछली बार हमने क्या गलती की थी, इस बार उस गलती को सुधारना है और आगे को सुधार कर सफलता प्राप्त करना है। तो उम्मीद है कि परीक्षा गुरु को आप हल्के में नहीं ले रहे होंगे, आप इसको अपने जीवन से भी जोड़कर देखिए। आगे बात करें परीक्षा गुरु के रचना की दृष्टिकोण से, यह एक क्या है, उपदेश प्रधान उपन्यास है, क्योंकि आपने देखा कि लाला मदन मोहन भोग विलास में लिप्त हो गए थे, लेकिन ब्रजकिशोर ने उनको संभाला, उनको रास्ता दिखलाया, उपदेश दिया उनको। तो ये क्या है, उपदेश प्रधान उपन्यास है। इसकी रचना संस्कृत अथवा फारसी अरबी के कठिन शब्दों की बनाई हुई भाषा के बदले दिल्ली के रहने वालों की साधारण बोलचाल में हुई है। तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि दिल्ली के आसपास की भाषा कैसी हो सकती है, वो खड़ी बोली हो सकती है, उसमें हरियाणवी का पुट हो सकता है, ठीक है। तो इस चीज को आप ध्यान में रखिए। तो ये जो उपन्यास है भाषा के दृष्टिकोण से भी नयापन लिया हुआ है और विषय वस्तु के दृष्टिकोण से भी इसमें नयापन है, तो इसीलिए इसको कहा गया नई चाल। तो उम्मीद है कि परीक्षा गुरु उपन्यास आपको समझ में आ गया होगा, इसके जो पात्र हैं उनका भी आपका परिचय हो गया होगा और विषय वस्तु तो आपको समझ में आ गई होगी और नामकरण क्यों पड़ा था वो भी समझ में आ गया होगा। बिल्कुल आप सभी से एक ही गुजारिश रहती है कि कमेंट्स कर कर जरूर बताइए, क्योंकि जब तक मेरी बात आपको समझ में नहीं आ गई ये लेक्चर मेरे लिए सार्थक नहीं होगा। अगले उपन्यासकार के बारे में बातचीत करते हैं, उनका नाम है लज्जाराम मेहता।
लज्जाराम मेहता के धूर्त रसिकलाल, स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी, आदर्श दंपत्ति, बिगड़े का सुधार अथवा सती सुखदेवी तथा आदर्श हिंदू आदि कई उपन्यास प्रसिद्ध हैं। और आप देखेंगे कि प्रतियोगी परीक्षाओं में लज्जाराम मेहता से एक दो प्रश्न रहते ही रहते हैं, चाहे वो आदर्श दंपत्ति से आ जाए, आदर्श हिंदू तो न जाने कितनी बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। स्वतंत्र रमा परतंत्र लक्ष्मी ये भी उपन्यास इंपॉर्टेंट रहा है, धूर्त रसिकलाल। तो एक तरीके से आप देखें तो लज्जाराम मेहता का भी काफी इंपॉर्टेंट रोल है। बात करते हैं उपन्यासों के विषय वस्तु के ऊपर कि धूर्त रसिकलाल उपन्यास में रसिकलाल की धूर्तता दिखाई गई है और उपन्यास के नाम में ही लिखा हुआ है धूर्त रसिकलाल, यानी कि धूर्तता को ही केंद्रीय विषय बनाया गया है। अब क्यों बनाया गया है आगे बातचीत करते हैं। वह अपने मित्र सेठ सोहनलाल को अनेक दुर्व्यसनों में फंसाकर उनका सर्वस्व हरण करता है, किंतु अंततः वह पकड़ा जाता है और दंड पाता है। देखिए कहानी क्या है, रसिकलाल है और सोहनलाल दोनों मित्र हैं, लेकिन रसिकलाल धूर्त है और अपने मित्र सोहनलाल को दुर्व्यसनों में फंसाकर, दुर्व्यसन क्या हो सकता है, भोग विलास इत्यादि में फंसाकर उनका माइंड वॉश कर देता है और उनका सब कुछ हरण कर लेता है। लेकिन उपन्यास आप देख रहे हैं कि उपदेश परक है, सुधारवादी प्रवृत्ति का है, तो रसिकलाल पकड़ा जाता है और वो दंड पाता है। कहना चाहें तो इसे चरित्र प्रधान उपन्यास कह सकते हैं। ये उपन्यास क्या है, चरित्र प्रधान है, रसिकलाल के ऊपर है, क्योंकि इस उपन्यास के नाम में ही जो नायक है उसका अहम रोल दिखाई पड़ रहा है। तो ये घटना प्रधान, भाव प्रधान उपन्यास का न होने के स्थान पे बल्कि चरित्र प्रधान उपन्यास है। तो ये आप एक पॉइंट परीक्षा के दृष्टिकोण से ध्यान में रख सकते हैं। अगले उपन्यास पर बात करें जिसका नाम है स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी। आप देख रहे हैं कि रमा और लक्ष्मी नामक दो सगी बहनों की ये कहानी है। रमा अंग्रेजी से प्रभावित है और स्वतंत्र जीवन व्यतीत चाहती है, जबकि लक्ष्मी भारतीय संस्कृति के अनुकूल पतिव्रता नारी है और, और वो भारतीय संस्कृति के अनुसार ही अपना जीवन व्यतीत करती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं दो विरोधी पात्रों को रखने की कोशिश किया है लज्जाराम मेहता ने, रमा जो कि अंग्रेजी से प्रभावित है और लक्ष्मी जो कि भारतीय संस्कृति से प्रभावित है। और नाम भी देख लीजिए, रमा और लक्ष्मी। लक्ष्मी अगर आपको परीक्षा में नहीं समझ में आ रहा है कि लक्ष्मी किसका प्रतीक है तो इसको आप भारतीय संस्कृति की दृष्टिकोण से देखेंगे तो सही आंसर करके आ जाएंगे। तो खैर इसमें ध्यान में रखिए कि स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी। रमा कैसी है, स्वतंत्र विचारधारा की है, यानी कि वो पाश्चात्य विचारों में ज्यादा विश्वास करती है। परतंत्र लक्ष्मी और यहाँ पर लिखा गया कि लक्ष्मी जो है वो भारतीय संस्कृति के आधार पर जीवन जीना चाहती है और भारतीय समाज में महिलाओं की क्या स्थिति रही है उसके बारे में आप सभी बहुत अच्छे से जानते भी होंगे और नहीं जानते होंगे तो स्त्री विमर्श इत्यादि अच्छे से पढ़ लीजिए। तो ये इस उपन्यास का जो टॉपिक है, जो शीर्षक है, वो और ज्यादा क्लियर हो जाएगा आपके लिए। लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि रमा और लक्ष्मी दोनों का तुलनात्मक अध्ययन किया गया है, दोनों को दो कैरेक्टर के रूप में देखा गया है। तो एक तरीके से लेखक ने तुलनात्मक आधार पर भारतीय नारी के पातिव्रत्य की महत्ता पर सिद्ध को सिद्ध करता है। यहाँ पर ज्यादातर कोशिश रही है लेखक की कि पतिव्रता को कैसे हम जस्टिफाई करें, किसको सही करें, क्योंकि रमा अगर अंग्रेजी से प्रभावित है तो वो उतना दृढ़ नहीं होगी अपने जो भी दाम्पत्य संबंध है उसको लेकर, लेकिन लक्ष्मी पूरा एकदम समर्पित। तीसरे उपन्यास के बारे में बातचीत करें तो उसका नाम है आदर्श दंपत्ति। इसमें पति पत्नी दोनों ही भारतीय संस्कृति के अनुसार एक दूसरे को प्रेम करते हैं और आदर्श जीवन व्यतीत करते हैं। तो आप देख रहे हैं कि लज्जाराम मेहता लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि कैसे हम पति पत्नी के जो संबंध है उसको भारतीय संस्कृति के अनुसार दिखाने की कोशिश करें। उन्होंने स्वतंत्र रमा परतंत्र लक्ष्मी में भी कुछ ऐसा ही दिखाने का प्रयास किया और उनका मन नहीं माना तो उन्होंने आदर्श दंपत्ति नाम का एक उपन्यास बाद में जाकर लिखा। अगला उपन्यास है बिगड़े का सुधार अथवा सती सुखदेवी। इसमें M.A तक शिक्षा प्राप्त नई सभ्यता के हिमायती वन माली बाबू और उनकी सती साध्वी पत्नी सुखदेवी की कहानी कही गई है। अब बड़ा यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात है कि उस जमाने में लगभग 1890 के आसपास में M.A तक की शिक्षा प्राप्त करना बहुत बड़ी बात हुआ होने की हमको लग रहा है यहाँ पर संभावना है। फिर भी इस उपन्यास में यही दिखाने की कोशिश की गई है कि बिगड़े का सुधार में कल्पना की गई है कि M.A तक की शिक्षा प्राप्त किया है और नई सभ्यता के हिमायती बनमाली बाबू और उनकी जो पत्नी है सुखदेवी की कहानी कही गई है। बनमाली बाबू नई रोशनी की धुन में एक होटल की नौकरानी मेम से ब्याह करते हैं, किंतु अंत में उनके मन में परदेसीपन का भूत निकल जाता है और वे पुनः स्त्रियों की रानी सुखदेवी को स्वीकार करते हैं। तो यहाँ पर क्या है, हृदय परिवर्तन दिखाई पड़ रहा है और ठीक उसी प्रवृत्ति के आधार पर उपन्यास लिखे जा रहे हैं। बातें सुधार की की जा रही हैं, लेकिन बाद में आदर्शवादी ढंग के उपन्यास हो जा रहे हैं। अगले उपन्यास के बारे में बातचीत करें जो कि आदर्श हिंदू है और ये उपन्यास परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट है, परीक्षाओं में लगातार आता रहा और इस समय तो और इंपॉर्टेंट है। आदर्श हिंदू नाम से किसने उपन्यास लिखा? रज्जा लज्जाराम मेहता ने। पंडित प्रियानाथ और उनके अनुज कांतानाथ की कहानी कही गई है। तो आदर्श हिंदू में जो प्रमुख पात्र हैं प्रियानाथ और उनके अनुज हैं कांतानाथ, यानी कि दो भाई हैं। प्रियानाथ की पत्नी प्रियंवदा आदर्श हिंदू महिला है। कांतानाथ की पत्नी सुखदा वस्तुतः दुखदा हैं और निरंतर कलह करती रहती है। तीर्थ यात्रा में उसका सब कुछ लूट जाता है और, और अंत में वह सुधर जाती है। यानी कि प्रियानाथ की पत्नी प्रियंवदा, कांतानाथ की पत्नी सुखदा। हालांकि सुखदा का यहाँ पर जो कैरेक्टर दिखाया गया है वो थोड़ा सा लड़ाकू टाइप का दिखाया गया है। वो लगातार अपने घर परिवार में झगड़ा करती है, लेकिन कभी तीर्थ यात्रा करने जाती है और वहां पर उसका लूटपाट हो जाता है, सब लूट लिया जाता है, तो वो अंत में बताया गया कि सुधर जाती है। लेखक ने इस उपन्यास में तीर्थ यात्रा के ब्याज से एक ब्राह्मण कुटुंब में सनातन धर्म का दिग्दर्शन, हिंदूपन का नमूना, आजकल की त्रुटियां, राजभक्ति का स्वरूप, परमेश्वर भक्ति का आदर्श और अपने विचारों की बानगी प्रस्तुत की है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उठाया गया कि आदर्श हिंदू में तीर्थ यात्रा को दिखाया गया है, ठीक है, कि जो जैसा करेगा वैसा पाएगा। तो वहां पर देख रहे हैं कि दुखदा, सुखदा जो है उसके साथ ट्रेजेडी हो जाती है। दूसरा यहाँ पर दिखाया गया सनातन धर्म का दिग्दर्शन, हिंदूपन का नमूना, आजकल की त्रुटियां, राजभक्ति का स्वरूप, परमेश्वर भक्ति का आदर्श, ठीक है, और अपने विचारों को उन्होंने स्वतंत्र रूप से रखा है। तो आदर्श हिंदू में इन पांच छह पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना होगा। देखा जाए इन सारे उपन्यासों के आधार पर तो लज्जाराम शर्मा भारतीय संस्कृति के समर्थक एक अखबार नवीस थे, यानी कि वो जितने भी उपन्यास लिखे सब में उन्होंने भारतीय संस्कृति के समर्थन में ही लिखा। इसलिए उपना, उपन्यास रचना के क्षेत्र में उन्हें किशोरी लाल गोस्वामी जैसे लोकप्रियता नहीं प्राप्त हुई। तो किशोरी लाल गोस्वामी पर हम आगे बातचीत करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा कि लज्जाराम मेहता क्यों नहीं किशोरी लाल गोस्वामी बन पाए। बीच में हम बातचीत कर लेते हैं राधा कृष्ण दास के बारे में। राधा कृष्ण दास ने निस्सहाय हिंदू नाम से उपन्यास लिखा और इस उपन्यास में गोवध निवारण की भावना से उन्होंने प्रेरित होकर लिखा था। इसके पहले लज्जाराम शर्मा ने आदर्श हिंदू लिखा, लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि राधा कृष्ण दास ने निस्सहाय हिंदू नाम से उपन्यास लिखा, जिसका प्रकाशन सन 1890 ईस्वी में हुआ था। और इसकी जो विषय वस्तु है वो क्या है, गोवध निवारण, गाय की हत्या को कैसे रोका जा सके, उसकी समस्या को उन्होंने हल करने की कोशिश की, इसी भावना से उन्होंने प्रेरित होकर लिखा है। आज के दृष्टिकोण से भी ये उपन्यास काफी प्रासंगिक हो सकता है। अगर देखा जाए राधा कृष्ण दास मूल रूप से उपन्यासकार नहीं थे, इसीलिए कला की दृष्टि से इस उपन्यास का विशेष महत्व नहीं है। कला के दृष्टिकोण से तो इसका विशेष महत्व नहीं है, लेकिन परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी इसका महत्व है और न जाने कितनी बार परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, तो मैं तो इसको पूरा इंपॉर्टेंट लिखूंगा।
और आप जब नोट्स बना रहे होंगे इस वीडियो लेक्चर को देखकर तो एक तरफ आप क्लियर कर लीजिए कि आदर्श हिंदू लज्जाराम मेहता का है, निस्सहाय हिंदू राधा कृष्ण दास का, और इकलौता जो उपन्यास है राधा कृष्ण दास का वो है निस्सहाय हिंदू। तो आप अपने दिमाग में इसको एकदम से फिक्स कर लीजिए। अभी हमने चर्चा किया कि लज्जाराम मेहता किशोरीलाल गोस्वामी नहीं बन पाए। अब उसी उपन्यासकार पे हमें बातचीत करना है कि आखिरकार किशोरीलाल गोस्वामी इतना फेमस क्यों रहे, क्योंकि जब हम पृष्ठभूमि पर चर्चा कर रहे थे तो उस समय भी किशोरीलाल गोस्वामी की बार बार चर्चा हम कर रहे थे। तो किशोरीलाल गोस्वामी प्रेमचंद पूर्व युग के सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपन्यासकार हैं। इनका जन्म काशी में सन अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। इनके नाना कृष्ण चैतन्य भारतेंदु हरिश्चंद्र के साहित्य गुरु थे। ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है कि किशोरीलाल गोस्वामी किसी आम परिवार से नहीं संबंध रखते थे, बल्कि वो तो ऐसे व्यक्ति थे जिनके नाम पर कहा जाता कि वो हिंदी साहित्य के आधुनिक जनक हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र के साहित्यिक गुरु थे वो। इनके नाना किशोरीलाल गोस्वामी का नाम यहाँ पर नहीं पता चल पाया कि कौन है, लेकिन इतना आपको ध्यान में रखना है कि किशोरीलाल गोस्वामी एक साहित्यकार परिवार से थे और काशी से इनका संबंध था, और भारतेंदु हरिश्चंद्र को तो आप जान ही रहे हैं कि काशी से थे। किशोरीलाल गोस्वामी निम्बार्क संप्रदाय के अनुयायी थे। इनके विचार सनातन हिंदू धर्म के अनुकूल थे। इन्होंने सब मिलाकर लगभग पैंसठ उपन्यास लिखे। ये काफी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर कही जा रही है। किशोरीलाल गोस्वामी ने कुल पैंसठ उपन्यासों को लिखा है। आमतौर पर जिन्हें उपन्यास सम्राट के रूप में जाना जाता है उनके तो लगभग तेरह उपन्यास ही पाए जाते हैं, लेकिन किशोरीलाल गोस्वामी जो कि प्रेमचंद पूर्व हिंदी उपन्यासकार के रूप में फेमस हैं और उन्होंने लगभग पैंसठ उपन्यास लिखे हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट है। और संयोग की बात देखिए कि इनका जन्म अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ, तो क्या ये सौभाग्य है कि अठारह सौ पैंसठ में जन्म हुआ और पैंसठ उपन्यास इन्होंने लिखा। उम्मीद है कि अगर इनका जन्म अठारह सौ सत्तर में होता तो ये सत्तर उपन्यास भी लिख लिए होते। तो खैर ये तो केवल कोरिलेट करके याद करने की एक ट्रिक है, बाकी आप दिमाग में आपके बैठ गया होगा किशोरी लाल गोस्वामी ने पैंसठ उपन्यास लिखा था। अब आपको उन ऑब्जेक्टिव किताबों, उन वन लाइनर किताबों को बहुत रटने की जरूरत नहीं होगी। और बाकी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी कि इनके नाना भारतेंदु हरिश्चंद्र के साहित्यिक गुरु थे। किशोरी लाल गोस्वामी निम्बार्क संप्रदाय के अनुयायी थे। इनके विचार सनातन हिंदू धर्म के अनुकूल थे। इन्होंने पैंसठ उपन्यास लिखे। अब उन उपन्यासों के बारे में हम बातचीत करते हैं जो प्रमुख प्रमुख उपन्यास हैं, जिसमें आप देखेंगे कि इनके उपन्यासों के दो दो नाम आपको ज्यादातर दिखाई पड़ेंगे। त्रिवेणी व सौभाग्य श्रेणी, लीलावती व आदर्श सती, स्वर्गीय कुसुम व कुसुम कुमारी, राजकुमारी, चपला व व नव्य समाज, पुनर्जन्म व सौतिया दाह, माधवी माधव व मदन मोहिनी, अंगूठी का नगीना आदि प्रसिद्ध है। तो जब भी उपन्यास में उपन्यास से संबंधित या एग्जाम में सवाल पूछा जाए आपसे और उसमें वाह शब्द लगा हो तो थोड़ा सा आपका दिमाग किशोरी लाल गोस्वामी की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि ये एक लक्षण दिखाई पड़ रहा है कि वो जब भी उपन्यासों का नामकरण करते हैं तो दो नामकरणों से वहां पर बताते हैं, जैसे कि त्रिवेणी या सौभाग्य श्रेणी, लीलावती व आदर्श सती, इस टाइप से। और कुछ उपन्यास हैं जिनके इनके स्वतंत्र हैं, राजकुमारी, ठीक है, या फिर अंगूठी का नगीना, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। अब हम उन उपन्यासों के विषय वस्तु पर बातचीत कर लेते हैं। त्रिवेणी व सौभाग्य श्रेणी में मनोहर दास नामक एक धर्मात्मा व्यक्ति की कहानी कही गई है। तो ध्यान में रखिए, मनोहर दास त्रिवेणी व सौभाग्य श्रेणी का नायक है और एक धर्म धर्मात्मा व्यक्ति है। मनोहर दास नौका डूबने की दुर्घटना के कारण अपनी गुणवती पत्नी त्रिवेणी से विमुक्त वियुक्त हो जाता है और शोक संतप्त होकर वह सन्यासी का जीवन व्यतीत करता है। तो आप देख रहे हैं कि मनोहर दास अंत में सन्यासी हो जाता है, उसकी जो गुणवती पत्नी है त्रिवेणी, उसका नाम है। तीन वर्ष बाद त्रिवेणी के तट पर कुंभ मेले के अवसर पर वह अपनी पत्नी और ससुर को पुनः प्राप्त करता है। उनका जीवन फिर सुखमय हो जाता है। तो ये आप देख रहे हैं कल्पना पर आधारित उपन्यास है कि त्रिवेणी जो है वो दुर्घटना में डूब जाती है, नौका दुर्घटना में, लेकिन बाद में इनका मिलन भी हो जाता है। तो यहाँ पर क्या है, पुनर्मिलन की भी बात उठाई गई है इस उपन्यास के माध्यम से। लीलावती व आदर्श सती में लीलावती और कलावती नामक दो स्त्रियों की कहानी है। तो इसको ध्यान में रखिए, कलावती जो है वो लीलावती या आदर्श सती उपन्यास की प्रमुख पात्र है, दो स्त्रियों की कहानी है। लीलावती सती साध्वी स्त्री है और ललित किशोर से प्रेम करती है। लीलावती की दूर की बहन कलावती नव्य जीवन की चमक दमक से प्रभावित है। वह लंपट बालकृष्ण के साथ भागकर सिविल मैरिज करती है। और आप देखिए, किशोरीलाल गोस्वामी उस जमाने में इस तरीके के विषय वस्तु को उठाए हैं जो कि आज आ, हमें प्रासंगिक प्रतीत होती है कि लीलावती कलावती दो दूर की बहनें हैं एक तरीके से, लेकिन लीलावती क्या है, सती साध्वी है, ललित किशोर से प्रेम करती है, जबकि कलावती लंपट बालकृष्ण के साथ भागकर सिविल मैरिज करती है, यानी कि लव मैरिज एक तरीके से करती है। उसकी वासना अतृप्त रहती है और अवसर देखकर वह नौकर के साथ भाग जाती है। ठीक है, उसके जीवन में यही क्रम चलता रहता है और अंततः घृणित रोग से पीड़ित होकर वह यमुना में कूदकर आत्महत्या कर लेती है। तो यहाँ पर उपन्यासकार का यह भी दिखाने का मतलब है कि स्त्रियों के जो भी स्वभावगत नियंत्रण की ओर इन्होंने संकेत किया है कि कैसे भारतीय संस्कृति के अनुसार उनको जीवन व्यतीत करना है। अंत में क्या है कि जो कलावती है वो उसका जीवन बहुत सुखमय नहीं रहता। वो बालकृष्ण से शादी करती है, फिर उसके नौकर के साथ चली जाती है। अंत में घृणित रोग, अब ये घृणित रोग क्या है, मतलब खुद से आत्मग्लानि से वो परेशान होकर यमुना नदी में कूदकर आत्महत्या कर लेती है। जितने लोग आत्महत्या करते हैं एक तरीके से वो घृणित रोग से ही प्रभावित रहते हैं। तो यहाँ पर एक तरीके से आदर्श को प्रस्तुत करने का प्रयास किशोरीलाल गोस्वामी ने किया। लेखक ने इस प्रकार नवीन सामाजिक जीवन की विडंबना दिखाई है, जैसा कि मैं अभी बता रहा। स्वर्गीय कुसुमा व कुसुम कुमारी की नायिका कुसुम कुमारी बिहार के एक बड़े जमींदार कर्ण सिंह की बेटी है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए कि कुसुम कुमारी का उन्होंने कहाँ से लिया है, क्योंकि ये काशी से संबंधित है, तो काशी और बिहार के बॉर्डर बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। तो ये सुनी सुनाई कहानी भी हो सकती है कि उन्होंने बिहार के एक बड़े जमींदार कर्ण सिंह की बेटी को उन्होंने इसका विषय वस्तु बनाया है। देवदासी प्रथा के अनुसार उसे देव मंदिर में अर्पित कर दिया गया है। उसे एक वेश्या खरीद लेती है और संगीत नृत्य की शिक्षा दिलवाकर वेश्यावृत्ति के लिए बाध्य करती है। तो एक तरीके से स्वर्गीय कुसुम व कुसुम कुमारी में वेश्यावृत्ति के प्रश्न को भी उठाया गया है, जिसका प्रभाव आपको आगे चलकर प्रेमचंद के उपन्यास सेवा सदन में भी दिखाई पड़ता है। तो इस तरीके से वेश्यावृत्ति का प्रश्न सबसे पहले प्रेमचंद ने नहीं उठाया, बल्कि उसके पहले ही किशोरीलाल गोस्वामी इत्यादि उठा चुके थे। कुसुम कुमारी को वेश्या जीवन से आंतरिक घृणा है। वह कहती है, संसार में यदि सचमुच किसी का जीवन मरने से करोड़ दर्जे बुरा होता है तो वह वेश्याओं का है। ये कितना महत्वपूर्ण कोटेशन है, इसको आपको ध्यान में रखना है कि वेश्याओं का जो जीवन है वो करोड़ दर्जे बुरा होने से पहले बहुत ही खराब है। संसार में यदि सचमुच किसी का जीवन मरने से करोड़ दर्जे बुरा होता है तो वह वेश्याओं का है। वेश्या जीवन के गहरे दर्द को सामने लाने वाला यह संभवतः हिंदी का पहला उपन्यास है। जैसे कि मैंने चर्चा भी किया कि हम सेवा सदन इत्यादि को पढ़ते हैं तो वहां पर हमारा दिमाग क्लिक करता है, लेकिन किशोरीलाल गोस्वामी ने इस कुसुम कुमारी उपन्यास में वेश्या जीवन को उन्होंने विषय वस्तु बनाया है। राजकुमारी उपन्यास में भाग्य चक्र कुछ ऐसा चलता है कि मुंगेर के जमींदार, तो एक यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लगातार किशोरीलाल गोस्वामी बिहार की तरफ नजर किए हुए हैं। मुंगेर के जमींदार हीराचंद की पुत्री सुकुमारी पैदा होते ही उनके दीवान के घर पहुंच जाती है और दीवान साहब का पुत्र मानिक जमींदार के यहाँ पहुंच जाता है। कुछ दिनों बाद राजा साहब को कैद कर लेता है और वह स्वयं राजा बन बैठता है। कालांतर में उसकी कुछ उसकी कुटिल नीतियों नीतियां कुटिल नीति का भेद खुलता है और लाट साहब की सहायता से राजा साहब मुक्त होते हैं। मानिक और सुकुमारी का ब्याह हो जाता है। ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। जो राजकुमारी नाम का उपन्यास है ये थोड़ा सा भाग्य चक्कर पर आधारित है और यहाँ पर मानिक, सुकुमारी, ये दो कैरेक्टर आपके सामने दिखाई पड़ रहे हैं। बाकी जमींदार हीराचंद का नाम आ रहा है। सुकुमारी वस्तुतः राजकुमारी है, इसीलिए उपन्यास का नाम राजकुमारी रखा गया है। ये वैसे एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं लगता है, लेकिन हो सकता है कि किसी भी एक्सपर्ट्स का अगर दिमाग घुमा तो आ जाएगा। और जब आप पढ़ाई कर रहे हैं तो सॉलिड तरीके से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अगले उपन्यास के बारे में बातचीत करते हैं जिसका नाम है चपला। चपला व नव्य समाज। चित्र पर्याप्त बड़ा और अपने समय का बहुत चर्चित उपन्यास है। इसे बंगला के नवबाबू विलास की परंपरा में रखा जा सकता है। जब हम हिंदी उपन्यासों के प्रेरणा पर बातचीत कर रहे थे तो उसमें हमने बताया था कि प्रेरणा सर्वाधिक मिली बांग्ला उपन्यासों से, तो चपला उपन्यास की चर्चा वहां पर भी की गई थी। और इसका ये किससे प्रभावित रहा है? नवबाबू विलास जो उपन्यासकार रहे हैं बांग्ला के, उनके परंपरा में इसको रखा जाता है। उपन्यास की मुख्य कहानी राजा राधा किशोर के परिवार से संबंध रखती है। राजा साहब के दो पुत्र हैं, कमल किशोर और ब्रज किशोर। तो ध्यान में रखिए कि ब्रज किशोर नाम का एक पात्र और परीक्षा गुरु में आया था, लाला ब्रज किशोर, लेकिन यहाँ पर चपला नामक उपन्यास में भी एक पात्र आ रहा है ब्रज किशोर, तो इन दोनों को ध्यान में रखिए। बाकी ब्रज किशोर जो परीक्षा गुरु का है वही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाबू हरप्रसाद का एक दूसरा परिवार है, उनकी तीन बहनें हैं, कामिनी, चपला और कादम्बिनी। तो यहाँ पर जो उपन्यास का नामकरण किया गया है वो चपला के आधार पर किया गया है, जिसका मतलब है कि नायिका क्या है, चपला ही है। बाकी अन्य जो पात्र हैं वो खाली कहानी को आगे बढ़ा रहे हैं। कमल किशोर दुष्ट प्रकृति का व्यक्ति है, वह नव्य समाज का प्रतिनिधित्व करता है। ब्रज किशोर आचरणशील व्यक्ति है, वह उसका उसका ब्याह कादम्बिनी से हुआ है। कमल किशोर एक दिन चपला को उसके घर से उड़ाकर अपने तिलस्मी मकान में बंद कर देता है। चपला का ब्याह घनश्याम नामक एक युवक से होने वाला था। कमल किशोर अपना मार्ग एकदम साफ देखने के लिए उद्देश्य से उसे भी पकड़वा कर बंद कर देता है और कमल किशोर के सारे दुष्ट प्रयत्नों के बावजूद चपला अपने सतीत्व पर अडिग रहती है और इसीलिए इस उपन्यास की वो क्या है, नायिका है। अंततः कमल किशोर के दुष्कृत्यों का भंडाफोड़ होता है, उसे पुलिस गिरफ्तार कर लेती है और वह आत्महत्या कर लेता है। तो आप लगातार देख रहे हैं कि सुधारवादी प्रवृत्ति इसमें इन उपन्यासों में दिखाई पड़ रही है। यहाँ पर जो लेखक के दो उद्देश्य रहे हैं वो कौन-कौन से उद्देश्य रहे हैं इस उपन्यास को लिखने के पीछे। एक तो यह है कि नवीन समाज का वातावरण अवांछित है क्योंकि वह कमल किशोर जैसे व्यक्तियों को जन्म देता है। दूसरा यह है कि ईश्वर प्रत्येक व्यक्ति को उसके कर्म का फल अवश्य देता है। तो ये बहुत बड़ी बात यहाँ पर कही जा रही है क्योंकि ये उस समय का युग है जब समाज में अगर कोई चीज नवीनता आ रही है तो उसको समाज एक्सेप्ट करने में थोड़ा सा उतना आगे नहीं है। तो उसका यहाँ पर देख रहे हैं कि कैसे परिणाम निकल रहा है। तो इन दो तथ्यों के तरफ उन्होंने ध्यान दिया कि जो भी चपला की विषय वस्तु रही है वो नवीन समाज के वातावरण के अनुकूल नहीं है। बाकी ईश्वर प्रत्येक व्यक्ति को उसके कर्म का फल अवश्य देता है, ये भी बताया गया। अगला जो उपन्यास है पुनर्जन्म या सौतिया दा में अयोध्या के प्रतिष्ठित जमींदार सज्जन सिंह की पत्नी सुशीला अभिमानिनी और कुटिल स्वभाव की है। तो पुनर्जन्म ये किशोरीलाल गोस्वामी का उपन्यास है और पृष्ठभूमि कहाँ से ली गई है? अयोध्या से। तो अयोध्या आज की दृष्टि में काफी इंपॉर्टेंट जगह रखता है। हो सकता है कि परीक्षा में पूछ लिया जाए, क्योंकि एक्सपर्ट इत्यादि ज्यादातर उधर ही के इस समय हो रहे हैं, तो हो सकता है कि पूछा जा सकता है। ठीक है। सज्जन सिंह एक अन्य स्त्री सुंदरी को प्यार करते हैं जो अत्यंत विनम्र और मृदु स्वभाव की है। सुशीला को पति पर संदेह है और घर में इसी प्रश्न को लेकर आए दिन कलह मचती रहती है। सुंदरी सुशीला के मार्ग का कांटा नहीं बनना चाहती। वह अंततः अंत तक काल तक परीक्षा करने के लिए प्रस्तुत है। सुशीला जब सुंदरी के शील से परिचित होती है तब वह स्वयं आग्रह पूर्वक सुंदरी का ब्याह सज्जन सिंह से उसी प्रकार करा देती है जिस प्रकार वासव दत्ता ने रत्नावली का उदयन से कराया था। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कैसे पति की खुशी को लेकर एक पत्नी दूसरी स्त्री से इसकी शादी करा देती है। ये थोड़ा सा आपको औचक टाइप का लग रहा होगा, लेकिन इस उपन्यास की विषय वस्तु यही है। लेखक की सम्मति है कि सौतीने सुशील और सुंदरी का सा बर्ताव करें और पुरुष सज्जन की भांति दक्षिण नायक सा आचरण न करें। यहाँ पर नायक के भेद के रूप में बता दिया है कि दक्षिण नायक, नायक, नायकों का भेद से संबंधित कई बार प्रश्न आ जाता है। यहाँ पर किशोरी लाल गोस्वामी ये दिखाना चाह रहे हैं कि अगर एक ही पति की दो पत्नियां हैं तो वो कैसे मिलजुल कर रहे हैं, वो सुशीला और सुंदरी से सीखे। तो जिसके साथ इस तरह की घटना घट रही होगी वो इस उपन्यास से प्रेरणा ले सकता है। अगले उपन्यास के बारे में बातचीत करें, माधवी माधव या मदन मोहिनी उपन्यास, जिसमें कि धर्म से अर्थ का, काम और मोक्ष तीनों की सिद्धि दिखाने की चेष्टा की गई है। मुख्य कथा नायक माधव और नायिका माधवी के प्रेम और विवाह, प्रेम और विवाह की है। आ, मदन उपनायक और मोहिनी उपनायिका है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है माधव और माधवी को और मदन और मोहिनी को। इन सब का नाम भी आप देख रहे हैं कि मिलता जुलता रह रहा है और बड़ा ही सटीक है। हो सकता है कि सुमेलित करने वाले युग्मों में इस तरीके से आने वाले समय में प्रश्न बन सकते हैं। इनकी जोड़ी भी आदर्श है। इन सभी पात्रों का विवाह धर्मानुसार होता है। लेखक ने इन आदर्श पात्रों के विवाह में बाधा डालने वाले अधर्मी पात्रों का दुखद अंत दिखाकर धर्म एवं नीति की श्रेष्ठता प्रमाणित की है।
तो आप देख रहे हैं कि लगातार प्रेमचंद पूर्व हिंदी युगीन उपन्यासों में भारतीय संस्कृति, सुधारवाद, उपदेश परक उपन्यास ज्यादातर लिखे जा रहे हैं। ठीक है, उसमें धर्म को भी काफी प्रमुखता से शामिल किया गया है। अगला जो उपन्यास है उसका नाम है अंगूठी का नगीना। उपन्यास में मदन मोहन और लक्ष्मी के मर्यादित प्रेम की कहानी वर्णित है। तो ध्यान में रखिए कि अंगूठी का नगीना किशोरी लाल गोस्वामी का उपन्यास है और इसका जो पात्र है मदन मोहन। इसी से संबंधित मदन मोहन परीक्षा गुरु में भी आता है, लेकिन यहाँ पर एक दूसरे उपन्यास में भी ये आ रहा है। तो मैं बार बार इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आपका दिमाग इन दोनों को कोरिलेट करके ध्यान में रखे ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। हालांकि परीक्षा गुरु ज्यादा इंपॉर्टेंट है इन उपन्यासों के अपेक्षा। खलनायक के रूप में कौन है इस उपन्यास में? उसका नाम है राम शरण। खलनायक है, वह स्वयं लक्ष्मी को प्राप्त करना चाहता है, यानी कि उसे प्रेम करता है। अंततः सच्चे प्रेम की जीत होती है, लक्ष्मी मदन मोहन को प्राप्त होती है। तो ये आप देख रहे हैं कि कैसे आदर्शवादी उपन्यास लिखे जा रहे हैं। इन उपन्यासों के अतिरिक्त प्रणयिनी परिणय, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ध्यान में रखिए। सुख सरवरी, प्रेममयी, चंद्रावती व कुल्टा कुतूहल, चंद्रिका व जड़ाऊ चंपाकली, तरुण तपस्विनी या कुटीरवासिनी, इंदुमती व वन विहंगिनी तथा लावण्यमयी आदि आपके अन्य प्रसिद्ध सामाजिक उपन्यास हैं। आप ध्यान में रखिए कि इंदुमती नाम से इन्होंने एक उपन्यास भी लिखा और इंदुमती नाम से इन्होंने कहानी भी लिखा है, जिसको कि हिंदी की प्रथम कहानी के विवाद में इसको रखा गया और माना भी गया कि इंदुमती ही पहली कहानी। तो किशोरी लाल गोस्वामी काफी इंपॉर्टेंट रहे उपन्यासकार के रूप में भी और कहानीकार के रूप में भी। तो इंदुमती भी आप ध्यान में रखिए कि उपन्यास इस नाम से उपन्यास भी लिखा है और कहानी भी उन्होंने लिखा है। गोस्वामी जी के अब इस तरीके से वाक्य आ जाएगा तो आपको लगेगा तुलसीदास का यहाँ पर नाम आ गया, लेकिन यहाँ पर अगर गोस्वामी जी का कहा जा रहा है तो किशोरी लाल गोस्वामी, किशोरी लाल गोस्वामी के प्राय सभी उपन्यास स्त्री प्रधान है। ये काफी इंपॉर्टेंट है कि किशोरी लाल गोस्वामी के जितने भी उपन्यास हैं सब स्त्री प्रधान हैं और उनमें प्रेम के विविध रूपों का चित्रण मिलता है। ये आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है। किशोरीलाल गोस्वामी ने कुल पैंसठ उपन्यास लिखे हैं, उसमें से ज्यादातर उपन्यास क्या है? स्त्री प्रधान उपन्यास। तो जो भी बच्चे Ph.D इत्यादि करना चाहते हैं वो इन स्त्री विमर्शों पर आधारित उपन्यासकारों पर अगर नहीं करना चाहते हैं तो किशोरी लाल गोस्वामी के उपन्यासों को भी आप देख सकते हैं, उस पर अच्छे से काम किया जा सकता है कि क्या अंतर है स्त्री विमर्श को ध्यान में रखने वाले उपन्यासकारों को, और उस जमाने में तो स्त्री विमर्श नहीं चल रहा था, फिर भी स्त्रियों को केंद्र में रखकर उपन्यास लिखे गए तो वो कैसे थे, तो एक टॉपिक ये बन सकता है। अगर बात करें कि किशोरी लाल गोस्वामी ने एक ओर सती साध्वी देवियों का आदर्श प्रेम चित्रण किया है, तो दूसरी ओर साली बहनोई के अवैध प्रेम, विधवाओं के व्यभिचार, वेश्याओं के कुत्सित जीवन, देवदासियों की विलास लीला आदि का भी सजीव अंकन किया है। यहाँ पर बता भी दिया गया कि किस टाइप से उन्होंने स्त्रियों को पेश करने की कोशिश की। ऐसा दिखाने में आपका उद्देश्य यह रहा है कि पाठक नारकीय और आदर्श जीवन चित्रों को एक साथ देखकर अपने आचरण को उज्जवल बनाने की चेष्टा करेंगे। ये इनका एक उद्देश्य रहा है। वो उपन्यास और नाट उपन्यास की विषय वस्तु तो निर्धारित करते हैं, साथ में पाठकों के हृदय को भी उन्होंने ध्यान में रखा है कि इन उपन्यासों को पाठक पढ़ेंगे तो उन पर क्या असर पड़ेगा। ठीक है, तो असर पढ़ाने का सिर्फ यही उद्देश्य है कि आचरण को कैसे शुद्ध करके रखा जाए। सनातन धर्मी और प्राचीनता प्रेमी है इनकी जो स्त्रियां हैं, और नव्य समाज के प्रति आप न्याय नहीं कर सके हैं, फिर भी तत्कालीन समाज की एक प्रतिनिधि मनोवृत्ति को समझने के लिए आपके उपन्यास का अध्ययन आवश्यक है। तो ये तो जो विचार रहा है ये आपका रामचंद्र तिवारी का रहा है। ठीक है, और बात करते हैं कि प्रेमचंद पूर्व उपन्यासकारों में निर्विवाद रूप से आपका स्थान सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जिस समय किशोरीलाल गोस्वामी एक खास तरह के रोमांचक उपन्यास लिख रहे थे, उसी समय हिंदी उपन्यासों में कस्बों और ग्रामीण अंचलों में उगते हुए मध्य वर्ग और शहरी शहरों के तत्कालीन रईसों के जीवन की धड़कनें भी सुनाई पड़ने लगी। यानी कि इसके समानांतर अन्य विषय वस्तु को ध्यान में रखकर भी उपन्यास लिखे जा रहे थे, जिसमें कस्बों, ग्रामीण अंचलों, मध्य वर्ग, शहरी जीवन के रईसों को भी ध्यान में रखा गया था। ऐसे कौन से उपन्यासकार थे जिसमें पहला नाम आता है ज्ञानचंद जैन का। इन्होंने दो उपन्यास लिखे। ज्ञानचंद्र जैन ने इस तरह के दो उपन्यासकारों के बारे में चर्चा की। ये एक तरीके से विद्वान है। उन्होंने बात किया भुवनेश्वर कृत घराऊ घटना, जैनेन्द्र किशोर कृत गुलेनार का विस्तृत परिचय दिया है। मतलब कि जिस समय किशोरी लाल गोस्वामी स्त्री प्रधान उपन्यास लिख रहे थे और रोमांचक प्रवृत्ति उसमें उन्होंने डाली हुई थी, उसी समय एक अन्य विषय वस्तु पर उपन्यास लिखे जा रहे थे जिसमें कि भुवनेश्वर मिश्र और जैनेन्द्र किशोर का नाम लिया जा सकता है। उनके उपन्यास उपन्यासों का भी मैंने नाम बता दिया। यहाँ पर उपन्यास है घराव घटना। इसके कथानायक झगड़ूलाल ग्रामीण अंचल के निवासी हैं। थोड़ी अंग्रेजी पढ़कर अदालत में अमलागिरी करने लगे। उपन्यास उनके घरेलू जीवन के यथार्थ चित्रों से सजीव हो उठा है। इसके विषय में ज्ञानचंद की टिप्पणी ध्यान देने योग्य। मैं इतना ही कह सकता हूं कि आंचलिकता का रंग लिए हुए 1890 ईस्वी के दशक में लिखा और एक सामान्य मध्यवर्गीय परिवार के घरेलू जीवन का इतना सजीव और यथार्थवादी चित्रण करने वाला कोई दूसरा उपन्यास मुझे प्रेमचंद के पूर्व के लिखे उपन्यासों में नजर नहीं आता है। यानी कि जो भुवनेश्वर मिश्र हैं उन्होंने काफी अच्छा विषय वस्तु बनाया है। जैनेन्द्र किशोर कृत गुलेनार की कथा भूमि बनारस पर आधारित है। गुलेनार अल्फ्रेड थिएट्रिकल कंपनी में काम करने वा-, वाली कलकत्ते की वेश्या है। कथानायक बनवारी लाल बनारस के एक रईस का लड़का है। कंपनी बनारस में नाटक दिखाने आती है। बनवारी लाल गुलनार के चक्कर में पड़कर अपना सब कुछ खो देता है और उसकी पतिव्रता पत्नी आत्महत्या कर लेती है। तो काफी इंटरेस्टिंग कहानी पर जैनेन्द्र किशोर ने लिखा है कि गुलेनार, गुलेनार एक वेश्या या फिर थिएटर में काम करने वाली पात्र है और उससे प्रेम हो जाता है। आमतौर पर आपने अपने आसपास में भी देखा होगा इस तरीके के बहुत सारे लोग मिल जाते हैं, क्षणिक प्रेम जिसको कहा जाता है। और इसका प्रभाव ये पड़ा कि बनवारी लाल शादीशुदा था पहले से ही और उसकी पत्नी आत्महत्या कर लेती है। आमतौर पर इस तरीके के घटनाएं होती रहती हैं, आप देखे भी होंगे। तो ये तो उस समय की बात है। उपन्यास में तत्कालीन बनारस शहर और उसमें रहने वाले रईसों के जीवन का बड़ा ही सजीव और यथार्थ चित्रण किया गया है। तो ये उसी समय उसी समय इस तरीके के विषय वस्तु पर भी उपन्यास लिखे जा रहे थे। आगे बात करते हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने ठेठ हिंदी का ठाट या इसका दूसरा नाम है देवबाला, ये काफी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। सन 1899 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ था। और दूसरा जो उपन्यास है अधखिला फूल 1907 ईस्वी में। ये दोनों उपन्यास सामाजिक उपन्यास है। तो ठेठ हिंदी का ठाट जिसका दूसरा नाम है देवबाला, हो सकता है कि परीक्षा में पूछा जाए, और अधखिला फूल। ठेठ हिंदी के ठाठ में अनमेल विवाह का दुष्परिणाम दिखाया गया है। आमतौर पर लगता है ये हिंदी भाषा से संबंधित उपन्यास होगा, लेकिन यहाँ पर जो विषय वस्तु है वो अनमेल विवाह को उठाया गया है। और बात करें अधखिला फूल के बारे में, तो अधखिला फूल में धर्म की महत्ता प्रतिपादित की गई है और धार्मिक अंधविश्वासों का कुपरिणाम भी दिखाया गया है। इन उपन्यासों का महत्व भाषा संबंधी प्रयोग की दृष्टि से कहीं अधिक है। ठेठ हिंदी के ठाठ में तो लेखक ने संकल्प लेकर ठेठ हिंदी का प्रयोग किया। तो उपन्यास के एक और पॉइंट्स के तरफ यहाँ पर आपको पता चला होगा कि विषय वस्तु तो अनमेल विवाह है, लेकिन हरिऔध ने ठेठ हिंदी का प्रयोग किया है और अधखिला फूल में भी छोटे छोटे तद्भव शब्दों का ही प्रयोग अधिक किया गया। बड़े मार्के की बात यह है कि जब आप प्रिय प्रवास पढ़ेंगे तो वहां पर संस्कृत के वर्ण वृत्तों का प्रभाव है और तत्सम शब्दों का प्रभाव दिखाई पड़ता है, लेकिन जब हरिऔध उपन्यास लिखते हैं तो वहां पर ठेठ हिंदी और तद्भव शब्दों का उन्होंने प्रयोग किया है। ये आप तुलना करके जब तक नहीं पढ़ेंगे तब तक ठीक से नहीं समझ में आएगा। तो बिल्कुल आप कमेंट्स कर कर बताइए, और जो बच्चे नए जुड़े हुए हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, और जब उनको सफलता मिले तो अपने कम से कम दस परिचितों को इस चैनल के बारे में बताएं। पूरा फ्री आपको यहाँ पर जानकारी दी जाती है, आपको अपने से समय मैनेज करना है, उसके हिसाब से देखना है। अगले उपन्यासकार के बारे में बातचीत करें तो उनका नाम है ब्रजनंदन सहाय। ब्रजनंदन सहाय ने बंगीय कथा साहित्य से प्रभावित होकर सौंदर्योपासक नाम से उपन्यास लिखा। कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ब्रजनंदन सहाय इसके उपन्यासकार हैं। और जो दूसरा उपन्यास है उसका नाम है राधाकांत। ये दोनों उपन्यास हैं सामाजिक उपन्यास। सौंदर्योपासक 1912 में प्रकाशित हुआ, राधाकांत 1918 ईस्वी में। अगर बात करें सौंदर्योपासक उपन्यास के बारे में तो नायक अपनी साली से प्रेम करता है, साली भी उसे चाहती है। सौंदर्योपासक के नायक की पत्नी इस तथ्य से अवगत होने पर दुखी रहने लगती है और अंत में मर जाती है। साली भी यक्ष्मा रोग से पीड़ित होकर स्वर्गवासिनी होती है। बेचारा सौंदर्योपासक विरह संतप्त होकर दुखी जीवन व्यतीत करता है। तो ये कहानी देखिए कैसे इस उपन्यास की कहानी विषय वस्तु क्या आ रही है कि व्यक्ति है वो शादीशुदा है, लेकिन वो अपने साली से प्रेम करता है। बाद में क्या स्थिति होती है आप पूरे इस, इन पंक्तियों में देख लिए होंगे। उपन्यास का महत्व एक मनोवैज्ञानिक समस्या की भावमयी अभिव्यक्ति में है। दूसरे उपन्यास पर बात करें तो राधाकांत आत्मकथात्मक शैली में दो खंडों में लिखा गया है। प्रथम खंड में राधाकांत ने, द्वितीय खंड में उसके मित्र हरेंद्र ने अपनी आत्मकथा कही है। राधाकांत और हरेंद्र दोनों क्या है, सहपाठी। तो ध्यान में रखिए कि राधाकांत जो कि दो खंडों में है और आत्मकथात्मक शैली में लिखा गया है। पहले खंड की आत्मकथा राधाकांत ने लिखा है और दूसरे खंड की आत्मकथा हरेंद्र ने लिखा है। इस तरीके से ये उपन्यास क्या होता है, पूरा होता है। राधाकांत साधारण किसान का बालक है, उसमें अनेक मानवीय दुर्बलताएं हैं। वह क्रमशः पतन की ओर बढ़ता है, किंतु अंततः उसमें सुधार होता है और वह एक आदर्श मित्र सिद्ध होता है। इसे हम एक चरित्र प्रधान उपन्यास कह सकते हैं। तो हरेंद्र, राधाकांत, इन दोनों को ध्यान में रखिए।
अगला जो उपन्यास है वो है अद्भुत प्रायश्चित, राजेंद्र मालती, अरण्यबाला आदि आपके अन्य उल्लेखनीय उपन्यास हैं। यानी कि ब्रजनंदन सहाय के मुख्य रूप से दो उपन्यासों पर तो ऊपर हमने चर्चा किया, उसकी विषय वस्तु पर भी बातचीत किया, लेकिन और तीन उपन्यास हैं इनके, अद्भुत प्रायश्चित, राजेंद्र मालती, अरण्यबाला। अरण्यबाला भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। अगले जो उपन्यासकार हैं उनका नाम है मन्नन द्विवेदी। मन्नन द्विवेदी गजपुरी, मन्नन द्विवेदी गजपुरी प्रेमचंद पूर्व युग के एक सशक्त उपन्यास लेखक हैं। इनके दो उपन्यास रामलाल और कल्याणी उपलब्ध है। कल्याणी प्रेमचंद युग की रचना है। रामलाल की रचना सन 1914 में हो गई थी। इसमें पुलिस, अदालत, पटवारी, पोस्टमैन, भगत, साहूकार सभी का बड़ा ही सजीव और व्यंग्यपूर्ण चित्रण किया गया है। गांव से संबंधित कथानक प्रस्तुत करने वाली यह प्रथम महत्वपूर्ण कृति है। लेखक का दृष्टिकोण सुधारवादी है। तो परीक्षा के दृष्टिकोण से आपको इतना दूर ध्यान में रखना है कि मन्नन द्विवेदी गजपुरी, जो कि प्रेमचंद पूर्व युग के महत्वपूर्ण उपन्यासकार के रूप में जाने जाते हैं, दो उपन्यास रामलाल, कल्याणी। कल्याणी प्रेमचंद युग की रचना है, जबकि रामलाल 1914 में ही प्रकाशित हो गई थी और उसमें पुलिस, अदालत, पटवारी, पोस्टमैन, भगत, साहूकार इत्यादि का सजीव और व्यंग्यपूर्ण चित्रण किया गया है। और अगर ग्रामीण कथानक से बातचीत करें तो ग्रामीण गांव से संबंधित कथानक प्रस्तुत करने वाली एक पहली महत्वपूर्ण कृति के रूप में इसको देखा जा सकता है और सुधारी, सुधारवादी इसका प्रवृत्ति रहा। और आगे बात करते हैं तो प्रेमचंद पूर्व युग के उपयुक्त प्रमुख सामाजिक उपन्यासों के अतिरिक्त देवी प्रसाद शर्मा का सुंदर सरोजनी, मुरलीधर कृत सतकुल लाचरण, कमला प्रसाद कृत कुल कलंकिनी, लोचन प्रसाद पांडे कृत दो मित्र, श्री रामजी दास कृत फूल में कांटा, धोखे की टट्टी, गयाचरण त्रिपाठी कृत सती, बलदेव प्रसाद मिश्र कृत संसार, ईश्वरी प्रसाद शर्मा कृत हिरण्यमयी तथा स्वर्णमयी, हरस्वरूप पाठक कृत भारत माता, श्री कृष्णलाल वर्मा कृत चंपा, श्याम किशोर वर्मा कृत काशी यात्रा और गंगा प्रसाद गुप्त कृत लक्ष्मी देवी तथा रुद्र शर्मा कृत स्वर्ग में महासभा, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, आदि उपन्यास महत्वपूर्ण है। इन उपन्यासों में तत्कालीन सामाजिक प्रवृत्तियों, धर्म की जय, आदर्श का आचरण, नवीनता का समर्थन या विरोध, अंधविश्वासों के परित्याग, सतीत्व की महिमा, ईश्वरीय न्याय में विश्वास, राष्ट्र प्रेम आदि का चित्रण किया गया है। तो आज के वीडियो लेक्चर में हमने कुल 10 उपन्यासकारों के बारे में चर्चा किया, उनके उपन्यासों के प्रकाशन, विषय वस्तु और जो महत्वपूर्ण बातें रही हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से, उनमें हमने गंभीरता से बातचीत की। उम्मीद है कि आप सभी का बहुत सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। कमेंट्स कर कर जरूर बताइए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।